Hlw friends, आज हम बात करेंगे class 12 Maths का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ठीक है, देख सकते हो यार ये एग्जाम में भी पूछा जाता है। क्वेश्चन कह रहा है सिद्ध कीजिए दिए गए वृत्त के अंतर्गत सभी आयतों में वर्ग का क्षेत्रफल अधिकतम होता है। ठीक है, क्वेश्चन तो एकदम छोटा सा दिख रहा होगा, लेकिन भैया इस पे बहुत खतरा रहता है। ठीक है, सब लोग छोड़ के चले आते हैं। पाँच नंबर या आठ नंबर पे क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, ज़्यादातर पाँच ही नंबर पे पूछा जाता है और मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इस पर कुछ नहीं दिया हुआ है, लेकिन इस, ये क्वेश्चन पूरा एकदम आसानी से लगता है। ठीक है, समाकलन का क्वेश्चन है, एकदम आसान है और इसे लोग छोड़ के चले जाते हैं। ठीक है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो यार प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना। ठीक है, आपके एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। तो चलो देखते हैं इस क्वेश्चन को। ठीक है, तो आखिरी तक वीडियो को देखना। ठीक है, तो देखो क्वेश्चन कह रहा है आपसे सिद्ध कीजिए दिया गया वृत्त। एकदम आसान है, बस इसका एक एक पॉइंट आपको पढ़ना है। दिया गया वृत्त उसके अंतर्गत सभी आयतों में वर्ग का क्षेत्रफल अधिकतम होता है। ठीक है, आपसे कह रहा है एक वृत्त है, तो सिंपल आपको करना है कि एक वृत्त बना लेना है। ठीक है, ये क्या है, एक वृत्त है। ठीक है, आपसे कहा गया एक वृत्त के अंतर्गत सभी आयतों में, मान लो ये वृत्त है, इसके अंतर्गत हम लोग क्या बनाए, एक आयत बनाए। ये क्या बन गया, मान लो ये एक आयत है। ठीक है, ये क्या बन गया, एक आयत बन गया। ठीक है, तो एक वृत्त के अंतर्गत हमने क्या बना दिया, एक आयत, क्योंकि कह रहा है सिद्ध कीजिए, हमें सिद्ध करना है। अभी तो हम मान रहे हैं, यहाँ पे लिखेंगे अभी माना, यहाँ एक वृत्त हमने बनाया, उसके अंतर्गत आयत बनाया। ठीक है, आयत में वर्ग का क्षेत्रफल हमें दिखाना है कि वो अधिकतम है। ठीक है, तो अभी हम दिखाएंगे। सबसे पहले आपको करना क्या है, एक वृत्त बना लेना है। ठीक है, फिर यहाँ पे मान लो इस वृत्त का केंद्र ओ है। ठीक है, तो देखो यहाँ पे लिखते हैं, थोड़ा सा लिख लेते हैं, माना एक वृत्त है जिसका केंद्र ओ है। ठीक है, जिसका केंद्र ओ है। ठीक है, इतना आपको लिख लेना है, जिसका केंद्र ओ है। ये सिंपल सा लिख लिया। तो मतलब जो चित्र पे किया जाता है वही लिखा जाता है। ठीक है, सिंपल लिखा हमने, माना एक वृत्त है जिसका केंद्र ओ है। आप नीचे और लिख लेना कि उसके अंतर्गत एक आयत। ठीक है, क्योंकि यहाँ ज़्यादा जगह नहीं तो हम हिंदी नहीं लिखेंगे। आप लिख लेना माना एक वृत्त है जिसका केंद्र ओ है, इसके अंदर एक आयत है। ठीक है, माना हमने इसके अंतर्गत एक आयत बनाया। ठीक है, और मान लो इसकी ये भुजा एक्स है, ये वाली ये वाली भुजा मान लो एक्स है, ये वाली भुजा जो है, और ये वाली भुजा जो है वो वाई है। ठीक है, ध्यान समझ लो, ये जो आपकी ये वाली भुजा है मतलब चौड़ाई कह सकते हो, वो एक्स है आयत की, और लंबाई हमने मान ली वाई। तो आप क्या लिखोगे, माना आयत की चौड़ाई एक्स है और आयत की लंबाई क्या है, वाई। ठीक है, इतना मान लिया। आप देखो, आपको पता है वृत्त की कोई त्रिज्या भी होगी, क्या होगी, वृत्त की कुछ त्रिज्या भी होगी। मान लो वृत्त की त्रिज्या, इसे पहले हम लोग क्या कर ले, मान लो वृत्त की त्रिज्या ये है आर। ठीक है, वृत्त है कोई, देखो कोई भी वृत्त है, अगर आप उसके केंद्र को किसी भी ऐसे मिलाओ तो वो उसकी सारी क्या होती, त्रिज्या ही होती है। ठीक है, इतना आपको पता होगा।
तो ये इसकी क्या है त्रिज्या, ये क्या है त्रिज्या। अगर हम इससे पूरा मिला दें तो ये क्या बन जाएगा, आयत का विकर्ण बन जाएगा। ध्यान से समझो, इतनी है वृत्त की त्रिज्या, अगर ये पूरा मिला दे तो ये क्या बन जाएगा, आयत का विकर्ण बन जाएगा, ठीक है। आयत की ये जो इधर से इधर मिलाओगे तो क्या बन जाएगा, विकर्ण बन जाएगा, ठीक है। तो ये आर है, अब ये भी आर होगी क्योंकि ये भी इतनी से इतनी तक यहाँ तक क्या है, ये भी त्रिज्या है और ये भी त्रिज्या है, तो ये आर होगी, ये भी आर होगी। और अगर हम यहाँ से मान लो इसको कोई नाम दे दें, इस आयत को कोई नाम दे दो, मान लो ए बी सी टी, ठीक है। तो अब ये जो बी डी भुजा हो जाएगी, ये पूरी इसकी दूरी, इसकी पूरी लंबाई क्या हो जाएगी, टू आर, ठीक है। इसकी पूरी लंबाई क्या हो जाएगी, टू आर. और मान लो ये कोण क्या है, नाइन्टी डिग्री, ये कोण क्या है, नाइन्टी डिग्री। तो यहाँ पर से क्या लगा सकते हैं हम लोग, पाइथागोरस प्रमेय लगा सकते हैं। तो चलो लगाते हैं पाइथागोरस प्रमेय। ये थ्योरी लिख लेना, माना एक वृत्त जिसका केंद्र ओ है, ठीक है, उसके अंतर्गत एक आयत है ए बी सी डी, ठीक है, ए बी सी डी जिसकी आपकी जो चौड़ाई वो एक्स है, लंबाई वाई है। नीचे से लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है। पाइथागोरस प्रमेय आपको पता होगी क्या होती है, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ठीक है, पता होगी ना। कर्ण का स्क्वायर बराबर कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ये तो पता होगी, ठीक है। आप देखो 90 डिग्री के सामने की भुजा क्या होती है, कर्ण होती है, ठीक है। 90 डिग्री के सामने की भुजा कर्ण होती है, तो यहाँ कर्ण क्या हो जाएगी, ये वाली भुजा आर और आर मिला के टू आर, तो टू आर का स्क्वायर और लंब, लंब कौन सी होगी, लंब मान लो ये है या ये कोई भी मान सकते हो, मान लो ये है, तो यहाँ पे x का स्क्वायर प्लस इसका y का स्क्वायर, ठीक है। तो देखो टू आर का स्क्वायर बराबर x square plus y square, इसे सॉल्व कर लो तो four r square equal to क्या हो जाएगा, x square plus y square, ठीक है। इसमें एक्स स्क्वायर या वाई स्क्वायर में किसी एक की वैल्यू निकाल लेते हैं, मान लो वाई स्क्वायर की निकाल लें, वाई स्क्वायर को इधर रखो, एक्स स्क्वायर इधर भेज दो, तो four r square minus x square ये बन गया, ठीक है। यहाँ पर से एक्स स्क्वायर की भी निकाल सकते थे आप, y square equal to four r square minus x square है, वैसे ही एक्स स्क्वायर की निकालते तो four r square minus y square आ जाता, तो कोई दिक्कत नहीं। इतना करने के बाद आप देखो कहा गया आयतों में वर्ग का क्षेत्रफल अधिकतम होता है। किसका क्षेत्रफल अधिकतम होता है भैया, वर्ग का क्षेत्रफल। तो सिंपल यहाँ से वर्ग के क्षेत्रफल का फॉर्मूला लगाओ, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर वर्ग का, आयतों में वर्ग का क्षेत्रफल अधिकतम होता है, ठीक है, क्योंकि आपसे कहा वृत्त के अंतर्गत आयत जो है वो क्या होता है, वर्ग का क्षेत्रफल उसमें अधिकतम होता है, ठीक है। मतलब जो आयत है आपको सिद्ध करना है वो क्या है, एक वर्ग है, ठीक है। तो देखो हम यहाँ पर से क्या लगाएंगे, आयत का क्षेत्रफल, क्योंकि देखो आयत को हमें सिद्ध करना है, जो वृत्त के अंतर्गत जो आयत है वो क्या है, वर्ग है, क्योंकि कह रहा है आयतों में वर्ग का क्षेत्रफल अधिकतम होता है, तो हम सिद्ध करेंगे कि वो जो आयत है वो क्या है, एक वर्ग है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर से लगाते हैं आयत का क्षेत्रफल बराबर, ठीक है। तो यहाँ से लिखते हैं देखो, ठीक है, तो हम नीचे से लिखते हैं आयत का क्षेत्रफल, तो लिखते हैं आयत का क्षेत्रफल, पता है ना क्या होता है आयत का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल ए बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई। आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई। लंबाई इसकी कितनी है, ये वाली वाई, और चौड़ाई है एक्स, तो एक्स इंटू वाई लिख दो या वाई इंटू एक्स लिख दो, ठीक है। तो ए इक्वल टू क्या आ गया, x into y, A equal to क्या आ गया, एक्स इंटू वाई, ठीक है। देख लो ए इक्वल टू आ गया एक्स इंटू वाई। अगर इसका वर्ग करते हैं तो ए स्क्वायर इक्वल टू क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। देख लो ध्यान से, ए इक्वल टू आई लंबाई गुणे चौड़ाई, A equal to x into y, A square बराबर एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ठीक है। इतना आ गया। आप देखो यहाँ से क्या करते हैं, वाई स्क्वायर की वैल्यू रख देते हैं। तो देखो इस वाई स्क्वायर की वैल्यू रख दो, A square equal to x square into y square की value four r square minus x square, ठीक है, इतना आ गया। अब हमें अधिकतम क्षेत्रफल, क्षेत्रफल अधिकतम दिखाना है तो इसका अवकलन करना होगा, ठीक है। अवकलन करना होगा तो मान लेते हैं यहाँ पर से ए स्क्वायर को कुछ मान लेते हैं, माना A square equal to T मान लो, ठीक है, टी मान लेते हैं, माना ए स्क्वायर इक्वल टू टी। क्यों मानना अभी आपको पता चल जाएगा। देखो ए स्क्वायर की जगह रख दो टी, तो टी इक्वल टू क्या आ जाएगा, x square into four r square minus x square. इसका अंदर गुणा कर दो, t equal to x square का अंदर गुणा होगा तो four r square x square minus x square का एक्स स्क्वायर से ये माइनस लगा बीच में, ठीक है, माइनस एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर से एक्स की पावर फोर। देख लो t equal to x square का फोर आर स्क्वायर से किया तो four r square x square और फिर एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर से एक्स की पावर फोर। आप देखो कहाँ सॉल्व करें, इस टी का हमें करना है अवकलन क्योंकि अधिकतम क्षेत्रफल दिखाना है, तो यहाँ पे देखो सॉल्व करते हैं इसको, ठीक है। टी इक्वल टू ये वैल्यू आई थी तो t equal to four r square x square minus x की पावर फोर। लिखते हैं एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, एक्स के सापेक्ष, तो देखो ना दिख रहा हो तो जूम कर लेना, ठीक है, यूट्यूब पे जूम कर, ऐसे करोगे तो जूम हो जाएगा, ठीक है, जूम कर लेना। तो लिखते हैं एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक है, अवकलन करने पर, तो देखो अवकलन करते हैं यहाँ पर से, तो यहाँ से d by d x t equal to क्या आ जाएगा, इसका अवकलन करो, देखो फोर आर स्क्वायर तो क्या है, फोर आर स्क्वायर एक कांस्टेंट, तो इसे बाहर ही रख लो, four r square d by d x x square minus d by d x x की पावर फोर, ठीक है। तो अवकलन करना तो आपको आता होगा, फोर आर स्क्वायर बाहर कर दिया, d by d x x square minus d by d x x की पावर फोर, ठीक है। आप देखो आगे इसका अवकलन करते हैं, ठीक है, तो देखो आगे अवकलन देखो इसका, ठीक है। इतना आने के बाद इसे करते हैं d t by d x equal to four r square है, एक्स स्क्वायर का अवकलन टू एक्स माइनस एक्स की पावर फोर का क्या आ जाएगा, फोर एक्स क्यूब। इतना आया d t by d x equal to four r square into two x minus four x cube, ठीक है, इतना आ गया। अब क्या करते हैं, हमें निकालना क्या है यहाँ पे, देखो हमें निकालना है यहाँ पे कि वर्ग का क्षेत्रफल अधिकतम होता है, तो यहाँ से लिखते हैं अधिकतम या न्यूनतम के लिए, अधिकतम या अभी तो बाद में पता चलेगा कि अधिकतम है कि न्यूनतम, पहले लिखते हैं अधिकतम या न्यूनतम के लिए, ठीक है। क्या लिखेंगे यहाँ से, d t by d x equal to zero. D t by d x की वैल्यू हम लोग क्या कर देंगे, जीरो कर देंगे, ठीक है। तो करते हैं जीरो, देखो d t by d x equal to मतलब ये जो है इसको जीरो के इक्वल रख देना है, तो four r square into two x minus four x cube equal to zero, ठीक है। Four r square into two x minus four x cube equal to zero, तो यहाँ से बचा four r square into two x equal to four x cube. देख लो ध्यान से, four r square into two x, ये फोर एक्स क्यूब माइनस का था उधर भेज दिया तो प्लस का हो गया, ठीक है। तो इतना हो गया, आप देखो आगे तो दिख रहा है ना उधर, ठीक है। अब इतना हो गया, अब आगे देखो, यहाँ देखो फोर है, यहाँ पे भी फोर, फोर से फोर कैंसिल, और फिर इधर एक्स है, उधर एक्स क्यूब, इधर आ जाएगा एक्स स्क्वायर, तो two r square equal to क्या आ गया, एक्स स्क्वायर। यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाल देते हैं तो क्या आ जाएगा, रूट टू आर, एक्स की वैल्यू आ गई रूट टू आर। कैसे आ गई देख लो, यहाँ से फोर से फोर कैंसिल, एक्स से ये पावर कैंसिल, एक्स स्क्वायर, तो two r square equal to x square. अब इधर का स्क्वायर हट जाएगा तो इधर क्या लग जाएगा, अंडर रूट लग जाएगा। देखो टू आर पे अंडर रूट लग जाएगा तो क्या आ जाएगा, two r square, r square का अंडर रूट होगा तो आर आ जाएगा, टू का अंडर रूट होगा तो रूट टू, ठीक है, तो रूट टू आर आ गया। ये किसकी वैल्यू आई, एक्स की वैल्यू आई। अब हमें वाई की भी वैल्यू निकाल लेते हैं इसे, कौन सा, ये वाला इस पे रख के, ठीक है, इसको समीकरण एक मान लो, यहाँ पे लिख लेना एक्स का मान समीकरण एक पे रखने पर, ठीक है, तो जगह नहीं तो नहीं रख रहे हैं, डायरेक्ट लिखते हैं y square equal to four r square minus x square, four r square minus x square का डायरेक्ट मान रखेंगे। देखो एक्स स्क्वायर का मान क्या है, two r square, x square की वैल्यू है टू आर स्क्वायर, तो यहाँ से एक्स स्क्वायर का मान रख देते हैं टू आर स्क्वायर। अब सॉल्व कर लो, y square equal to four r square से टू आर स्क्वायर घटाओगे क्या हो जाएगा, टू आर स्क्वायर, और वाई इक्वल टू क्या आ जाएगा यहाँ पर से, इसका जब स्क्वायर हटेगा तो उधर अंडर रूट लगेगा, रूट टू, ठीक है, रूट टू लगेगा, और आर स्क्वायर का अंडर रूट आर। तो देखो भैया वाई इक्वल टू भी रूट टू आर आया, एक्स इक्वल टू भी रूट टू आर आया। देखो एक्स की वैल्यू भी रूट टू आर आई, वाई की वैल्यू भी रूट टू आर आई। तो यहाँ से क्या पता चलता है बताओ। देखो आयत में क्या होता है, लंबाई और चौड़ाई दोनों अलग अलग होती है, मतलब उसमें आयत में ये वाली भुजा ये वाली भुजा सेम होती है, ये वाई तो ये वाई होगी, और अगर ये एक्स है तो ये एक्स होगी। ये आयत का सिस्टम होता है। लेकिन वर्ग के सिस्टम में क्या होता है, वर्ग में चारों भुजाएं बराबर होती हैं। तो यहाँ से मैं क्या पता चला, देखो अगर एक्स की वैल्यू आई है रूट टू आर, तो आयत के हिसाब से इसकी वैल्यू भी रूट टू आर होगी, और वाई की वैल्यू रूट टू आर आई है तो आ, आ, हमने अभी वर्ग की बात नहीं हो रही है, अभी केवल बात आयत की हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे भी रूट टू आर आएगा, क्योंकि क्यों, क्योंकि भैया आयत में आमने सामने की भुजाएं सेम होती हैं। लेकिन जब चारों भुजाएं रूट टू आर आ गई तो आप क्या कह सकते हो, ये तो वर्ग है, ठीक है। तो यहाँ से क्या सिद्ध हुआ कि आयत एक वर्ग है। जैसा कि इस पे कहा गया था कि सब देखो वृत्त के अंतर्गत सभी आयतों में वर्ग का क्षेत्रफल अधिकतम होता है, तो हमने ये तो सिद्ध कर दिया कि वृत्त के अंतर्गत जो आयत है वो एक वर्ग है। अब सिद्ध करना है कि वर्ग का क्षेत्रफल अधिकतम होता है। तो एक बार इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आपको क्षेत्रफल भी अधिकतम करके बता देते हैं। तो इतना तो समझ में आ गया ना कैसे ये आयत एक वर्ग हुआ, क्योंकि आयत में आमने सामने की भुजाई सेम, ठीक है। तो वाई वाई दोनों हो गई, एक्स एक्स ये, जब चारों भुजाएं रूट टू आर आ गई तो यहाँ से हमें पता चल गया कि ये एक वर्ग है। तो इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर हम लोग क्या करते हैं, इसका देखो ये जो आया d t by d x, इसका एक बार पुनः अवकलन करते हैं जिससे हमें वैल्यू मिल जाए। तो इतना हम इरेज कर देंगे, ठीक है, यहाँ तक का ये। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो एक बार, ठीक है। ठीक है, तो देखो हमने d t by d x की वैल्यू यहाँ पे लिख दी four r square into two x minus four x cube. आप लिखते हैं यहाँ पर सिर्फ पुनः एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, पुनः एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक है, पुनः एक्स के सापेक्ष अवकलन करते हैं। जब पुनः एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो यहाँ से हो जाएगा d two d d two t upon d x square equal to four पे टू का गुणा कर लो, एट आर स्क्वायर तो बाहर हो जाएगा, तो d by d x x minus four d by d x x cube, मतलब जो कांस्टेंट पद है वो हम लोग बाहर कर रहे हैं। तो four r square into two eight r square बाहर, d by d x x और फोर ये आ गया d by d x x cube. अवकलन कर लो, d square t upon d x square equal to eight r square into x का अवकलन वन माइनस फोर इंटू इसका अवकलन करोगे थ्री एक्स स्क्वायर, यहाँ से निकाल लो d square t upon d x square equal to eight r square minus four three जा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर। यहाँ से एक्स स्क्वायर की वैल्यू रख दो, एक्स स्क्वायर की वैल्यू है टू आर स्क्वायर, तो d square t upon d x square बराबर eight r square minus twelve x square, twelve into x square की वैल्यू कितनी है टू आर स्क्वायर रख दो, टू आर स्क्वायर, तो d square t upon d t, d square t upon d x square equal to eight r square और बारह दूनी इसका देखो बारह का दो से गुणा होगा, बारह दूनी चौबीस, चौबीस से आठ घटेगा क्या आएगा सोलह आर स्क्वायर, लेकिन वो भी कैसा आएगा माइनस का, क्योंकि चौबीस बढ़ा, देखो यहाँ पे आता आठ आर स्क्वायर माइनस चौबीस आर स्क्वायर, ये आता, देखो माइनस का चौबीस है, चौबीस बढ़ा है ना, चौबीस से आठ घटाओगे तो माइनस का सोलह आर स्क्वायर। आप देखो यहाँ पर से हमें महत्तम सिद्ध करना है तो वो कैसे सिद्ध होगा, जब चिन्ह माइनस में आता है, जब दोबारा अवकलन करने पर चिन्ह अगर माइनस पे आता है तो वह महत्तम होता है, और अगर चिन्ह पॉजिटिव आ जाता है तो वो न्यूनतम होता। निगेटिव आया तो लिख देना यहाँ से निगेटिव चिन्ह आने के कारण ये क्या है महत्तम है।
महत्तम है या लिख देना अधिकतम है, ठीक है। अधिकतम लिखा तो अधिकतम लिख लेना आप, ठीक है। अब महत्तम भी सिद्ध हो गया, ठीक है, और हमें ये भी सिद्ध हो गया था यहाँ पे नीचे, और ये भी लिख लेना x equal to y equal to root two r, ठीक है, रूट टू आर। तो देखो निगेटिव होने के कारण ये महत्तम हुआ और x और y की वैल्यू इक्वल होने के कारण ये क्या हुआ, वर्ग हुआ। तो यहाँ से लिखोगे क्या, अतः, देखो अतः लिखना है और पूरा यही नोट कर देना है। ये सिद्ध कीजिए छोड़ के क्या लिखोगे, अतः दिए गए वृत्त के अंतर्गत सभी आयतों में वर्ग का क्षेत्रफल अधिकतम होता है। थ्योरी नीचे इतना जरूर लिख देना, क्या लिखोगे, अतः दिए गए वृत्त के अंतर्गत सभी आयतों में वर्ग का क्षेत्रफल अधिकतम होता है। केवल अतः लगाना है, पूरा ये नोट कर देना, ठीक है। तो देख सकते हो भैया क्वेश्चन थोड़ा बड़ा था ना, लेकिन इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है। एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, समाकलन आए, देख सकते हो, ठीक है। सिंपल अवकलन करना था, आसानी से कर लिया और पूरा क्वेश्चन सॉल्व, ठीक है। तो देख सकते हो आसानी समझाया तो इंपॉर्टेंट था यार, तो जरूर तैयार कर लेना, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, और एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना, उस पर मैथ की playlist होगी, ठीक है, उस पर जाके आप आसानी से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख सकते हो। और physics chemistry सब कुछ हमारी कंप्लीट है, ठीक है। एक बार वीडियो जरूर देखना, ठीक है। Okay, thanks for watching this video.